नमस्कार दोस्तों, sankalp coaching ganganagar के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि अगर आपका आंसर की में कोई क्वेश्चन गलत आंसर दिया गया है तो दोस्तों आप आपत्ति फॉर्म कैसे भर सकते हैं उसकी मैं कंप्लीट डिटेल बताने वाला हूं। उसी के साथ दोस्तों, आपत्ति फॉर्म भरते टाइम आपको ऑथेंटिक जो प्रूफ है आपका, यानी कि आपको ओरिजिनल जो उसका आंसर है वो कैसे मिलेगा, तो दोस्तों उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों ये जो आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, आपको यहाँ पे सिंपली अपना लॉगिन करना है, आपत्ति फॉर्म भरने के लिए अपना रोल नंबर डालना है और उसी के साथ दोस्तों अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है। आप जैसे ये दोनों चीज़ें डाल के लॉगिन पे क्लिक करते हो तो ये आपका लॉगिन हो जाएगा। और दोस्तों अगर आप भी आपत्ति फॉर्म भरना चाहते हैं तो पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि हमें भी पता चल जाए कि आप आपत्ति फॉर्म भरना चाहते हैं। और उसी के साथ दोस्तों आप जैसे लॉगिन करते हो यहाँ पे आपको applicant name, date of birth वगैरह सब कुछ दिख जाता है। आपको ऊपर ऑल पे क्लिक करके यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हो आपके पास दो ऑप्शन आते हैं, क्यूपी आंसर की और ऑब्जेक्शन। आप आंसर की पे क्लिक करके अपनी आंसर की देख सकते हो, लेकिन आप ऑब्जेक्शन पे जैसे क्लिक करते हो तो ये आपको एक अदर स्क्रीन पे ले जाता है जहाँ से आप ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हो, आपत्ति फॉर्म भर सकते हो। तो दोस्तों आपत्ति फॉर्म भरने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि जो पांच जो मेन क्वेश्चन जिनके आंसर गलत आए हैं आंसर की में, वो सिर्फ संकल्प ने सबसे पहले यूट्यूब पे बताया है और बाकी जो चैनल है वो हमारे ही यूट्यूब चैनल से कॉपी कर रहे हैं। तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि अभी और जो Rajasthan Police से रिलेटेड न्यूज़ होगी वो सबसे पहले हमारा चैनल लेके आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे सिंपल सा स्टेप है, अगर आप जिस क्वेश्चन पे आपत्ति करना चाहते हो आपको सिंपली उस ऑप्शन को, उस क्वेश्चन को आपको सिंपली सेलेक्ट करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है, जैसे अस्पष्ट प्रश्न या फिर सभी विकल्प गलत हैं या एक से अधिक सही उत्तर हैं, या फिर लास्ट में हमारा है गलत उत्तर कुंजी कि हमारी जो आंसर की है वो ही गलत है। और ये गलत उत्तर कुंजी पर क्लिक करके आपको अपना रिमार्क डाल देना है कि आपको ये उत्तर कुंजी का जो आंसर है वो गलत क्यों लग रहा है। तो आपको सिंपली थोड़ा सा डेटा लिखना है कि भाई इसका सही आंसर मैंने इस बुक में देखा है और अब उस बुक का आपको प्रमाणित प्रूफ डालना है, ऑथेंटिक प्रूफ डालना है। ऑथेंटिक प्रूफ के आपको तीन डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, आप किसी भी फॉर्मेट में डाल सकते हो। 400 के बी से साइज आपके डॉक्यूमेंट का ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों ये जो ऑथेंटिक प्रूफ है आपके आंसर्स के, मतलब जो क्वेश्चन अब तक गलत आंसर की में लग रहे हैं वो सारे प्रूफ हमने हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे अब अपलोड कर दिए हैं। तो दोस्तों आप वो देख सकते हो और वो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप हमारे टेलीग्राम को उस डिस्क्रिप्शन वाले लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। और दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हमारे चैनल पे ऐसी काम की वीडियो सबसे पहले आपको मिल जाएगी। उसी के साथ दोस्तों आपका एग्ज़ाम किस तारीख को हुआ था और कौन सी शिफ्ट में हुआ था वो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। और आप कौन सी क्वेश्चन पे ऑब्जेक्शन करना चाहते हैं, आप वो क्वेश्चन हमें नीचे कमेंट में लिख के बताइए। हम सभी के कमेंट पढ़ते भी हैं और रिप्लाई करने की भी कोशिश करते हैं कि आपका ये जो क्वेश्चन का आंसर जो आप सोच रहे हो वो गलत है भी कि नहीं। और उसी के साथ दोस्तों हमारे चैनल पे फिजिकल की तैयारी कैसे करनी है उसका वीडियो एक बहुत शानदार तरीके से अपलोड हो चुका है, तो आप वो वीडियो भी जरूर देखिएगा। और दोस्तों कट ऑफ क्या रहेगी, तो कट ऑफ से रिलेटेड वीडियो भी हमारे चैनल पे आ चुका है, तो वो वीडियो, दोनों वीडियोस का लिंक आपको यहाँ स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है, ये दोनों वीडियोस आप देख सकते हो। तो दोस्तों मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।